नमस्कार दोस्तों आज हम श्री राधे राधे नाम की महिमा का उलेक करेंगे क्या आपको पता है राधा नाम जपने से ही श्री कृष्ण बहुत जल्दी प्रसन हो जाते हैं राधा के नाम के बिना श्री कृष्ण का नाम भी अधूरा माना गया है राधा नाम की महिमा है कि श्री कृष्ण जी सुयम कहते हैं कि जिस भक्त ने मेरे सो नाम का समर्ण किया और श्री राधा रानी का नाम एक बार लिया तो दोनों का फल एक समान ही होगा लेकिन जो भग्द, सदा, सरवदा, राधा नाम का जाब करता रहेगा उसको क्या फल मिलता है मैं भी नहीं जानता एक बार एक संथ एक नगर में आए उनके पास एक नगर का सेट आया और कहने लगा कि महराज मेरा पुत्र भगवान का नाम नहीं लेता मुझे फिक्र रहती है कि उसका परलोग कैसे सुदरेगा सेट संथ को अपने घर आमंतरित करता है सेट अपने पुत्र को संथ से मिलवाता है संथ उसके पुत्र को बार बार राधे राधे बोलने को कहते है लेकिन वे बार बार यही कहता है मैं क्यों बोलू लेकिन गलती से एक बार उसमें गुसे मैं कह ही दिया क्यों बोलू मैं राधे-राधे संतिया सुनकर प्रसन हुए और कहने लगे कि मृत्यू के पश्चाद जब तुमको यम लोक लेकर जाएंगे तो यम राज तुमसे पूछेंगे तुमने कौन सा पुन्य किया है तुम कहना कि मुझे राधे-राधे नाम एक बार बोलने की महिमा बता दो मैंने एक बार राधे-राधे का नाम लिया था उसका पुन्य मुझे दे दो अपनी आयूब होकर जब वह परलोग गया तो यम राज ने उससे पूछा कि तुमने कोई पुन्य किया है वह कहने लगा मैंने राधे-राधे नाम का एक बार जाप किया था आप मुझे उसका पुन्य बता दो यमराज को एक बार राधे-राधे नाम बोलने की महिमा नहीं पता थी इसलिए यमराज ने पालकी मंगाई और लड़के को इंदर देव के पास लेकर जाने लगे लेकिन लड़का जिद्द करने लगा कि मैं इंदर देव के पास तभी जाऊंगा अगर पालकी एक तरफ से आप उठाएंगे यमराज पालकी लेकर इंदर देव के पास पहुंचे लेकिन उन्हें भी एक बार राधे-राधे नाम चपने का महितो नहीं पता था इसलिए इंदर देव कहने लगे ब्रमदेव के पास चलते हैं लड़का जिद्द करने लगा कि पालकी की दूसरी ओर से इंदर देव पकड़े एक तरफ से यमराज ने पकड़ा और दूसरी ओर से इंदर देव ने पालकी को पकड़ा ब्रमदेव के पास पहुँचे उन्हें भी राधे राधे नाम एक बार बोलने की महिमा का पता नहीं था अब पालकी को एक तरफ से यमराज, दूसरी तरफ से इंद्रदेव और एक तरफ से ब्रमदेव ने पकड़ दिया और भगवान शीव जी के पास पहुँचे भगवान शीव जी को भी राधे राधे नाम बोलने की महिमा के बारे में नहीं पता था भगवान शीव जी ने बोला भगवान विश्णू को पता होगा सब पालकी लेकर विश्णू लोग में जा पहुँचे भगवान विश्णु भी देखकर हैरान रहे गए किस पालकी में कौन आया है जिसे सुए यम्राज, इंदर देव, भगवान शीव, ब्रह्मा जी उठा कर लेके चले आ रहे हैं सब ने जाकर भगवान विश्णु से एक बार राधे राधे नाम की महिमा के बारे में पूछा विश्णु भगवान कहने लगे कि राधे राधे नाम की महिमा यह है कि देखो जिसकी पालगी एक तरफ से सुमय यम्राज, दूसरी ओर से इंद्र देव, तीसरी ओर से ब्रह्मा जी, चोसी ओर से भगवान शीव उठा कर लाएं उसे अब भगवान विश्णू की गोदें बैठने का सोभागे पराप्त होगा और उसने एक बार राधे राधे बोलकर मोक्ष प्राप्त कर लिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें, धन्यवाद